आज भी धर्ती पर अमर है ये वीर युद्धा जानकर हैरान रहे जाएंगे आप आज हम आपको इतिहास के उस युद्धा के बारे में बता रहे हैं जिन्होंने अपना इतिहास खून से लिखा था जी हा राजपूतों का इतिहास रहा है कि इन से ज़्यादा वीर धर्ती पर पैदा ही नहीं हुआ अगर सामने से हमला करोगे तो हार ना निश्चित है इसलिए दुश्मनों ने राजपूतों में फूट डाल कर और पीट परवार करके ही हमला किया है आज हम हम आपको आलहा के बारे में बता रहे हैं वैसे तो शायरदही कोई ऐसा शखस होगा जिसने आलहा का नाम नहीं सुना होगा चंदेल राजपूतों जन में आलहा जैसी वीरता और जान पर खेल कर स्वामी की सेवा करने का जज़ बाकिसी में नहीं था राजपूतों के नेलमों और वीरता की मिसाल आलहा पर बिल्कुल ठीक बैठती है आलहा और रूदल दोनों भाईयों ने सचा राजपूत क्या होता है और उसे क्या करना चाहिए ये बताया है भारत में शायर दही इन दोनों भाइयों की टक करका कोई योध्धा हो सकता है महोबा जो आज के समय में एक सामानियस yeah जगई है वो कभी चंदेलों की राज़दानी हुआ करती थी राजा परमाललदेव चंदेल खांदान के आखरी राजा थे राजा परमाल देव के दर्बार में आलहा और रूदल एक समनित सदस्य के रूप में थे इनके पिदा जस राज बच्पन में ही एक लड़ाई में वीरगती को प्राप्त गुए थे राजा ने इन्हें अपने पास रखना शुरू कर दिया और अपनी राणी को इनके पालन पोशन का जिम्मा दिया जैसे जैसे अला जवान होने लगे वैसे वैसे इनकी बहादुरी के किससे दुनिया में फैलते गए इन्होंने महोबा को अपनी भीरता से एक अलग पहचान दिलवाई दोनों भाई राजा परमाल देव पर अपनी जान चरकते थे और हमेशा उनकी सुरक्षा के लिए तयार रहते थे दोनों भाईयों ने अपनी भीता से आसपास के सभी राज्यों को अपने अधीन कर लिया था धीरे धीरे महोबा की सीमाएं बढ़ने लगी और राज्ये बढ़ा हो गया उस जमाने में तलवारों के बल पर सभी काम होते थे